कॉंग्रेस के वरिशनेता एहमद पतेल का निधन हो गया 71 साल के एहमद पतेल लंबे समय से बीमार चल रहे थे उन्होंने गूरू ग्राम के मिदानता स्पताल में आखरी सास ली एक महीने पहले उन्हें कोरोना हो गया था उसके बाद से उनकी सेहत खराब चल रही थी तब एत बिगडने के बाद उन्हें कुछ दिन पहले में दानता स्पताल में भरती कराना पड़ा लेकिन मल्टी ओर्गन फेलिर की वज़े से उनकी हालत में सुधार नहीं आया आज सुबा तीन बच कर तीस मिनट पर उन्होंने अंतिम सांस ली एहमाद पटेल के बेटे फैसल पटेल ने ट्वीट करके अपने पता के निधन की जानकारी दी साथी अपील की की लोग कोरोनप प्रोटोकॉल का पारन करें सोचल डिस्टेंसिंग बनाय रखें और भीग जमाना करें एहमाद पटेल तीन बार लोकसभा सांसद और चार बार राजसभा सांसद रह चुके हैं 2001 से वो सोनिया गांदी के राजनतिक सलाकार के तोर पर काम कर रहे थे अगस 2018 से वो कॉंग्रेस की कोशाध ध्यक्ष भी थे आखरी बार वो 2017 में गुजराच से राजसभा के लिचुने गए थे पहली बार 1977 में वो लोकसभा पहुंचे थे कॉंग्रेस मजबूत करने में एहमद पटेल की अहम भूमिका मानी जाती है कॉंग्रेस के दिगज नेता एहमद पटेल की निधन पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोडी ने भी शोक व्यक्त किया है उन्होंने एहमद पटेल को तेज दिमाग वाला ने तबताते हुए कहा कि कॉंग्रेस को मजबूत करने में उनकी भूमिका को हमेशा याद किया जाएगा प्रधान मंत्री ने ड्वीर करके कहा कि उन्होंने एहमद पटेल के पुत्र फैजल से बात की है और सामतमना दी है उपराजपती वेंग या नाइडू ने भी एहमद पटेल के निधन पर शोक व्यक्त किया है कॉंग्रस निता राहूल गांधी ने भी एहमद पटेल के निधन पर शोक जताया है और शद्धानजली अर्पित की है उन्हें पार्टी का स्तम बताते होई राहूल ने कहा कि वो मुश्किल वक्त में भी कॉंग्रस के साथ खड़े रहे वो पार्टी की बेमिसाल धरोहर थे वो हमेशा याद आएंगे परदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने देश के सभी मुख्य मंतरियों के साथ एहम बैठक में कोरोना वैक्सिनेशन का पूरा प्लैन बनाया है वैक्सिन के अप्रूवल होते ही देश में कोरोना वैक्सिन की डोस का पहला फेर शुरू हो जाएगा टीका करंट से पहले हेल्थ वरकर्स को स्पेशल ट्रेनिंग देनी होगी और फिर वैक्सिन को स्टोर करने के लिए कोल्ड स्टोर्यस का इंतजाम करना होगा देश में चार चरनों में लोगों का टीका करन होगा दिस्ट्रिक और बलॉक Lego पर एक टास्क टीम होगी जो प्रयूर्टी के हिसाब से टीका करन करवाए टीका करन से पहले chaotic में Health Workers का वेक्सनेशन होगा दूसरे फेज में Corona युदधाओं का वेक्सनेशन होगा तीसरे फेज में बुज़र्गों का और चौते फेज में बचे हुए लोगों का ठीका करना होगा दिल्ली, गुजरात, मदिप्रदेश, रायस्थान, बंगाल, महराष्ट, केरल और 36 गड़ की मुख्यमंत्रियों ने कोरोना को हराने के लिए किये जार है एक्शन के बारे में प्रधानमंत्री को बताया प्रधानमंत्री ने सभी मुख्यमंत्रियों को RT-PCR टेस्ट का अनपाद बढ़ाने का सुझाव दिया सताथी देश भर में अक्शिजन की कमी ना हो लेहाजा 160 नए अक्शिजन प्लांट और खत्रे को देखते हुए राज्जियों को ज़तर्वत के हिसाब से केंदर सरकार वेंटलेटर मोहिया कराएगी दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन के जवाल ने प्रदूशन और पड़ोसी राज्जों में जलाई जारे पराली को कोरोना के बढ़ते केसिस की वज़ा बताया तो बंगाल के मुखिमंत्री मम्ता बेनरजी ने पड़ोसी राज्यों से आने वाले मरीजों की वज़ा से कोरोना के बढ़ते मामलों को जिमेदार बताया तो महराश्च के मुखी मंतरी ने कोरोना की वैक्सीन के लिए किये गए इंतिजाम और कोरोना के संक्रमन को रोकने के लिए उठाये गए सक्त कदमों के बारे में बताया दिल्ली में पिछले 24 गंटे में कोरोना के 109 मरीजों की माथ हो गई जबकि पिछले 24 गंटे में कोरोना के 6224 नए केसिस सामने आए दिल्ली में मिर्तियों के आंकडे डरा रहे हैं कोरोना के हालात को देखते वे दिल्ली सरकार ने फिलाल स्कूल बंद रखने का फैसला किया है गुजरात में बढ़ रहे कोरोना के कैसेस के चलते सरकार ने टेस्टिंग बढ़ाई है 23 नवंबर को एक दिन में 75,000 टेस्ट हुए तो एमदाबाद में 74 अर्बन हेल्थ सेंटर, आईवे, रिल्वी स्टेशन और बड़े कमर्शिल सेंटर पर भी कोरोना टेस्ट शुरू की गए पहले से ही एमदाबाद, वडोदरा, राजकोर्ट, सूरत जैसे शहरों में नाइट कर्फी रुखा गया है राज्थान में एक दिन में कोरोना के पॉस्टिव मरिजों के मामले में रिकॉर्ड उशाला आया है पिछले 24 गंटे में 3,334 कोरोना के नए कैस आये तो अब तक एक दिन में सबसे ज़्यादा 19 मौते हुई है करोना के बढ़ते संक्रमन को देखते हुई राज्थान के दौसा में शादी समारों में रेंडम सेंपलिंग होगी माराश्ट में पिछल 24 गंटे में करोना के 5,349 कैस सामने आये वहीं 24 गंटे में 30 लोगं को अपनी जान से हाधो न पड़ा करोना संक्रमन को देखते हुए महराश्ट सवकार ने दिल्ली NCR, गुजरात, राज्थान और गुवा से महराश्ट आने वाले लोगों के लिए कोवीट की निगेटीव रिपोर्ट अनिवार कर दी है महराष्ट जानने से पहले COVID की निगेटिव रिपोर्ट ज़रूरी है वेक्सिन कमपनी भारत बायोटेक ने एमदाबाद में COVID वेक्सिन का ट्राइल शुरू कर दिया है हजार वॉलिंटियर्स पर COVID वेक्सिन का ट्राइल होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहें आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले